हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल StudyOn। बच्चों, जैसा कि आप सभी को पता है कि आपकी ऐडग्रेड वर्कबुक प्रश्नों प्रश्नोत्तर पुस्तिका प्रारंभ हो चुकी है। सो आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कक्षा छः के विषय विज्ञान का जो आपका पहला टॉपिक है उसका जो है पूरा सॉल्यूशन देंगे। इसमें आपका जो टॉपिक है भोजन के घटक, मीन्स आपका ये पाठ क्रमांक दो है और इसमें आपका ये पहला है। तो इस वीडियो में इसका जो टॉपिक है इसका भोजन के घटक का पूरा सॉल्यूशन आपको देंगे। साथ ही साथ आपको यहाँ जितने भी आपके टॉपिक दिए हुए हैं टोटल ग्यारह, तो उसका पूरा सॉल्यूशन हमारे इस चैनल के माध्यम से दिया जाएगा। सो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो देखिए पार्ट दो है आपका भोजन के घटक। तो देखिए इसमें आगे आपका आ, सबसे पहला आपको बोला गया अति लघु उत्तरीय प्रश्न है कि पहला क्वेश्चन है कि भोजन के मुख्य पोषक तत्व कौन-कौन से हैं, उनके नाम लिखिए। तो बच्चों उत्तर लिखना है भोजन के मुख्य पोषक तत्व कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा है। ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। वीडियो को रोककर ये पूरा आंसर आपको लिख लेना है। देन आगे आपका देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, प्रोटीन हमारे शरीर के लिए क्यों आवश्यक है, प्रोटीन के पादप स्रोत तथा जंतु स्रोत के नाम लिखिए। तो देखिए आपको लिखना है प्रोटीन के पादप जो आपको इसमें क्यों आवश्यक है आपको बताना है। तो उत्तर लिखना है क्योंकि प्रोटीन की आवश्यकता हमारे शरीर की वृद्धि तथा स्वस्थ रहने के लिए होती है। प्रोटीन हमारे जो शरीर की वृद्धि और स्वस्थ रहने के लिए आवश्यक होता है। इस तरीके से आपको लिख देना है और आपको अपने मन से यहाँ पर पादप स्रोत के और जंतु स्रोत के नाम लिख देने हैं। इसके बाद देखिए आगे आपका थर्ड क्वेश्चन है कि आहारी रेशे वृक्षांश के मुख्य स्रोत कौन-कौन से, इसका क्या कार्य है। तो उत्तर आपको लिखना है आहारी रेशों के मुख्य स्रोत साबुन, खाद्यान्न, दाल, आलू, ताजे फल और सब्जियां हैं। यह हमारे बच्चे बचे ये आपका बचे हैं, बचे बचे भोजन को बाहर निकालने में शरीर की सहायता करता है। इस तरीके से आपको इसका आंसर लिखना है, इसका कार्य ये हो जाएगा। इसके बाद देखिए आगे आपका फोर्थ क्वेश्चन है कि किसी कागज पर तेल की बूंद गिर जाने पर धब्बा क्यों बन जाता है, इस धब्बे से होकर आने वाला प्रकाश कैसा दिखाई देता है। तो बच्चों देखिए क्योंकि तेल की बूंद में वसा उपस्थित होता है और इस धब्बे ये धब्बे से होकर आने वाला प्रकाश धुंधला दिखाई देता है। आपको लिखना है क्यों, क्यों होता है आपका, देखिए धब्बा क्यों बन जाता है, क्योंकि तेल में की बूंद में वसा उपस्थित होता है और इस धब्बे, धब्बे से होकर आने वाला प्रकाश धुंधला दिखाई देता है। ये इसका आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है आपका, आपको यहाँ क्वेश्चन नंबर फाइव है, लघुत्तरीय प्रश्न है आपका। बोला गया कार्बोहाइड्रेट के प्रमुख स्रोत को चित्र बनाकर उनके नाम लिखिए। तो आपको यहाँ चित्र बनाना है और उसके स्रोत को यहाँ पर समझाना है। तो देखिए आपको बॉक्स में यहाँ पर देखिए एक चित्र आपको दिख रहा होगा, उस चित्र को आपको अपने यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर फाइव में बना लेना है। ये आपका इसका पूरा चित्र है, आप अच्छे से वीडियो को रोककर पूरा चित्र अच्छे से बना सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट लेकर भी आप आंसर लिख सकते हैं। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं हम।
तो देखिए आगे आपका देखिए आप छठवां क्वेश्चन है। छठवां क्वेश्चन है, विटामिन सी के प्रमुख स्रोतों को चित्र सहित बनाइए। तो देखिए चित्र सहित आपको बनाना है विटामिन सी के प्रमुख स्रोतों को। तो देखिए बच्चों यहाँ बॉक्स में आपको फिर से एक चित्र दिख रहा होगा, तो ये चित्र को आपको इसमें बना लेना है। ये विटामिन सी के प्रमुख स्रोत का चित्र है। सो वीडियो को रोककर आपको उसका पूरा चित्र बना लेना है या फिर स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। इसके बाद देखिए आगे बढ़ेंगे तो आगे आपका है क्वेश्चन नंबर सेवन, अभावजन्य रोग किन्हें कहते हैं? तो उत्तर आपको लिखना है वे रोग जो लंबी अवधि तक पोषकों के अभाव के कारण होते हैं उन्हें अविभाज्य अवि अभावजन्य रोग कहते हैं। ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। आप वीडियो को रोककर आंसर लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए आठवां क्वेश्चन कि संतुलित आहार हमारे शरीर के लिए क्यों आवश्यक है? तो उत्तर लिखना है बच्चों, संतुलित आहार हमारे शरीर के लिए आवश्यक है क्योंकि इसकी कमी से व्यक्ति कई बीमारियों से ग्रसित हो सकता है, इसलिए संतुलित आहार हमारे शरीर के लिए आवश्यक है। ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। वीडियो को रोको आंसर लिख लेना है। इसके बाद देखिए बच्चों आपका इसका क्वेश्चन है दीर्घोत्तरी प्रश्न, नौवां क्वेश्चन है, विटामिन और खनिज लवणों के अभाव से के कारण होने वाले प्रमुख रोग कौन-कौन से हैं, इनके प्रमुख लक्षण भी बताइए। तो बच्चों आंसर आपको देखिए आपके स्क्रीन पर है, तो आपको लिखना है विटामिन ए सबसे पहले, इससे होता है आपका दृष्टिहीनता और कमजोर दृष्टि का होना, ये इसका आपका लक्षण हो जाएगा। इसके बाद सेकंड है विटामिन बी, तो इससे होगा बेरी बेरी रोग और इसके जो लक्षण है काम करने की ऊर्जा में कमी, ये आपको लिखना है। इसके बाद सी विटामिन सी लिखना है, इससे होता है आपका स्कर्वी रोग और इसमें मसूड़ों से खून निकलना। इसके बाद देखिए आपका विटामिन डी है, इससे होता है आपका रिकेट्स रोग, इसमें आपको लिखना है हड्डियों का कमजोर होना। इस तरीके से आपको ये पूरा नौवें क्वेश्चन का आंसर ये पूरा आपको लिख लेना है। विटामिन ए से डी तक हमने पूरा आपको प्रोवाइड करवा दिया है। सो, और इसके आगे देखिए आपका दसवां क्वेश्चन, दसवां क्वेश्चन है कि खाद्य पदार्थों में प्रोटीन का परीक्षण किस प्रकार किया जाता है, समझाइए। तो आपको प्रोटीन का परीक्षण यहाँ पर पूरा लिखना है। तो देखिए उत्तर आपको लिखना है, प्रोटीन के परीक्षण के लिए किसी खाद्य पदार्थ की थोड़ी सी मात्रा ली जाती है। जिस खाद्य पदार्थ का परीक्षण करना है यदि वह ठोस है तो उसका पेस्ट अथवा चूर्ण बनाने की आवश्यकता होती है। आगे लिखना है, खाद्य पदार्थ की थोड़ी मात्रा को पीसकर उसके चूर्ण को एक साफ परखनली में डाल दें और 10 बूंद जल डालकर परखनली को अच्छी तरह हिलाएं। इसके बाद देखिए बच्चों आगे लिखना है आपको, अब ड्रॉपर की सहायता से परखनली में 2 बूंद कॉपर सल्फेट का विलयन तथा 10 बूंद कॉस्टिक सोडे का विलयन मिलाएं। इसके बाद यदि विलयन का रंग बैगनी हो गया तो पदार्थ में प्रोटीन उपस्थित है। इस तरीके से आप प्रोटीन का परीक्षण कर सकते हैं। ये आपको पूरी यहाँ पर विधि लिख लेनी है। इस तरीके से बच्चों आपका ये पूरा टॉपिक कंप्लीट होता है। और इसके बाद हम नेक्स्ट देखेंगे पार्ट 3 तंतु से वस्त्र तक। इस तरीके से आपको यहाँ तक पूरे आंसर इसके लिख लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें।